दोस्तों, जैसे कि कल के वीडियो में हमने एनालाइज किया था, ठीक मार्केट ने वैसे ही किया। मैंने आपसे डिस्कस किया था कि मार्केट गैप डाउन नीचे होगी, उसके बाद एक लोअर लो लगाएगी और उसके बाद जो है ऊपर की तरफ आएगी, और मार्केट ने एग्जैक्टली आज ठीक वैसे ही किया। और जो रेंज मैंने कल वीडियो में दी थी ग्यारह दो सौ से लेके ग्यारह चार सौ चालीस के बीच में मैंने पड़ाव डाले थे। मार्केट ने पहले रेंज को नीचे की तरफ ब्रेक किया और उसके बाद ऊपर की तरफ ब्रेक किया। तो मेरे वह दोस्त जिन्होंने इस व्यू पे ट्रेड लिया होगा उनको ज़रूर आज मुनाफा देखने को मिला होगा। वहीं मार्केट के दौरान आप देखेंगे कि मार्केट काफ़ी उथल पुथल मचा रही थी। मेरे जो प्राइवेट चैनल के मेंबर हैं, आल्दो दूसरे चैनल के मेंबर के साथ भी मैं व्यू शेयर कर रहा था, प्राइवेट चैनल के साथ भी मैंने डिस्कस किया। एक बज के अठारह मिनट पे आप देखेंगे मैंने ग्यारह तीन सौ चालीस ये लेवल प्रेडिक्ट किया था और ग्यारह तीन सौ चौबीस सोलह पॉइंट के अंतर से जो है मार्केट जो है तीन सौ चालीस को छूते हुए रह गए। तो ये सब डिपेंड करता है डाटा पे और कि डाटा कैसे फॉर्म होता है ड्यूरिंग मार्केट आवर्स। मैं आपसे डेली डिस्कस करता हूँ, लेकिन बदकिस्मती ये है, ये मेरी बोलेंगे आप कि आप लोग वीडियो पूरा नहीं देखते। मैं देख रहा था जितने व्यू है एवरेज जो है सवा तीन मिनट कल मैक्सिमम लोगों ने एवरेज में सवा तीन मिनट जो है दिए वीडियो को। जो सवा तीन मिनट देगा वो मार्केट को क्या सीखेगा। वही मेरे प्राइवेट चैनल में मेंबर तो जुड़ गए, लेकिन उन वो भी वीडियो पूरा नहीं देखते, ऐसा मैं भी मान रहा था। रीज़न क्योंकि वो मार्केट में भी पूछते हैं, अच्छा सर आप आगे क्या करें, कैसे करें। और लेकिन अगर आप जुड़ना चाहते हैं मेरे प्राइवेट चैनल में, जो मेरे से काफ़ी लोग पूछ भी रहे थे, तो अपस्टॉक का अकाउंट अभी भी फ्री में ओपन हो रहा है। अपस्टॉक का अकाउंट ओपन कर लीजिए, एंजल ब्रोकिंग का कर लीजिए या फाइव पैसे का कर लीजिए। वैसे फाइव पैसे का प्लेटफॉर्म ही मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। और अगर जितना भी मार्जिन है सुबह आप उसमें डेरिवेटिव्स में काम कीजिए, शाम को आप जो है कमोडिटी में काम कीजिए। एक ही फंड में आप सारा दिन जो है मल्टी ट्रेड भी कर सकते हैं। सभी का लिंक, अकाउंट ओपन करने का लिंक जो है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, डिस्क्रिप्शन में आप लिंक देख के ज्वाइन कर सकते हैं। अब देखेंगे कि मार्केट ने आज कैसे कामकाज किया। D I I, F I I दोनों आज भी जो है माल बेच के गए हैं। तकरीबन 1200 करोड़ से ज़्यादा का माल इन्होंने बेचा और सारा माल जो है डी I I ने खरीदा है। वहीं जल्दी से एक बार नज़र मारिए कल के लिए क्या बन रहा है, डाटा कैसे फॉर्म हो रहा है। वहीं देखेंगे क्लाइंट्स जो है फुल बुलिश व्यू लेके गए हैं, F I I bearish view लेके गए हैं, क्योंकि इन्होंने फ्यूचर भी बेचे हैं, इंडेक्स फ्यूचर भी बेचे हैं, स्टॉक फ्यूचर भी बेचे हैं, कॉल बेची हैं और पुट्स काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में खरीदी हैं। प्रॉस जो है ये भी फुल बीरिश व्यू लेके गए हैं और D I I D I I कहीं ना कहीं जो है ये आपका बुलिश व्यू लेके गए हैं, क्योंकि ये स्टॉक इंडेक्स फ्यूचर काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में इन्होंने बाय किए हैं। अब जल्दी से एक बार नेट डाटा पे नज़र मारते हैं। नेट डाटा क्या कहता है, क्लाइंट्स जो कल जो थे बिरिश थे, आज फिर से बुलिश हो गए हैं। नीचे में उन्होंने सोचा कि हाथ मार लो, जैसे ही नीचे की तरफ निफ्टी गई इन्होंने लपक के मुझे लगता है कि वो पकड़ ली और सारी की सारी सप्लाई एफआईआई ने की है, ऐसा देखने में लग रहा है। एफआईआई ने अपने देखेंगे क्लोज लॉन्ग किए हैं 4730 और शॉर्ट किए हैं 5394। वहीं डीआईआई 15,333 कंट्रैक्ट अब इनके पास रह गए हैं। एफआईआई के पास 11,856 कंट्रैक्ट हैं और प्रॉस जो है ये भी नेगेटिव में आ गए हैं। अब क्लाइंट्स और एफआईआई एक तरफ हैं, डीआईआई और प्रॉस एक तरफ हैं। वहीं कॉल्स में देखेंगे क्या कामकाज हुआ। क्लाइंट्स आज नंबर बढ़ाते हुए नजर आए, एक लाख चौहत्तर हज़ार चार सौ अस्सी ये नंबर आज इनके पास हो गया है। डीआईआई कोई नंबर में चेंज नहीं है, एफआईआई नंबर में कोई खास चेंज नहीं है। Forty thousand eight hundred thirty seven contract है इनके पास। प्रॉस के पास दो लाख पंद्रह हज़ार पाँच सौ चौरासी कंट्रैक्ट हैं जो इन्होंने राइट किए हैं। और पुट साइड में देखेंगे क्लाइंट्स ने काफ़ी अच्छी राइटिंग की हुई है। अब इनके पास one lakh forty three thousand seven fifty four contract हैं। डी I I number में कोई खास चेंज नहीं है। एफ I I के पास one lakh thirty eight thousand seven hundred four contract हैं और प्रॉस के पास twenty nine thousand one ninety one contract हैं। और स्टॉक फ्यूचर में कोई मेजर चेंज किसी भी ने, की नहीं है एक्सेप्ट रिटेलर के, जिनके पास अब चार लाख इकतीस हज़ार कंट्रैक्ट हो गए हैं स्टॉक फ्यूचर के। वहीं दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं कि जो आज देख रहे होंगे कि पुट जो है एफ I I खरीद के लेके गए हैं, तो इसका मतलब कल मार्केट जो है वो नीचे रहनी चाहिए। इस मैं जो व्यू पिछले कुछ महीनों से देख रहा हूं, जनरली कल एक्सपायरी है, ऐसा आप नहीं मान के चल सकते कि ये पूरी की पूरी जो पुट हैं ये कल की एक्सपायरी की होंगी। ये जो मैं पिछले कुछ टाइम से देखता आ रहा हूँ, मेरे को व्यू यही लग रहा है कि ये कल की एक्सपायरी की शायद ना हो, वो हमें कल ही देखने को मिलेगा। वैसे वर्ल्ड मार्केट काफ़ी अच्छा भी प्रदर्शन कर रही हैं, कामकाज कर रही हैं। अभी ऑप्शन चेन से देखते हैं कि कल हमारी मार्केट कैसे कामकाज कर सकती है। 11,300 के लगभग क्लोजिंग हुई है, लेकिन 11,300 की काल में 25 लाख का ओपन इंटरेस्ट है। वहीं 11,300 की पुट पे 16,60,000 का ओपन इंटरेस्ट है। डाटा काफ़ी इंटरेस्टिंग है। वही 350, 400 जो है ये रेजिस्टेंस का काम करेगी। 400 पे इकतीस लाख अस्सी हज़ार का ओपन इंटरेस्ट है। वहीं 350 में भी हल्का सा एडिशन हुआ है पंद्रह लाख चौबीस हज़ार का। वहीं ग्यारह दो सौ पे अगर आप देखोगे एडिशन अच्छा है, यहाँ छब्बीस लाख चौंसठ हज़ार का ओपन इंटरेस्ट है। इवन ग्यारह दो सौ पचास पे भी ओपन इंटरेस्ट अच्छा है। तो कल की जो मोटा माटी रेंज मेरे को नज़र में आ रही है ग्यारह दो सौ से ग्यारह चार सौ की नज़र आ रही है। लेकिन अब कल कामकाज कैसे हो सकता है, अभी मैं देख रहा हूँ एस जी एक्स निफ्टी जो है ऊपर दिखा रही है।
अगर कल गैप अप होती है, मेजर गैप अप चाहिए, 20-30 पॉइंट का गैप अप से मार्केट को फर्क नहीं पड़ेगा, 70-80 पॉइंट का गैप अप होती है तो ये जो 11,300 की कवरिंग करने के लिए ये सारे भागेंगे, क्योंकि आज यहाँ फ्रेश एडिशन है बारह लाख बहत्तर हज़ार का, twelve lakh seventy two thousand का, बारह तीन सौ की, चार साढ़े तीन सौ की, ये चार सौ की, ये सारे बंदे। और एक बार 400 के ऊपर टिकने में मार्केट कामयाब हो जाए या गैप अप 400 के ऊपर कर दे 420 के ऊपर, तो कल की कल में आपको ग्यारह पाँच सौ का लेवल भी देखने को मिल सकता है, क्योंकि एक्सपायरी है, ये आप चीज समझ के चलिए। और अगर गैप डाउन होता है तो ग्यारह दो सौ की तरफ भी हम जा सकते हैं। जो भी प्लेयर्स हैं, जो बिग प्लेयर्स जिन्होंने अपनी पोजीशन बनाई है, जैसे हमारे प्रॉस ने बनाई हुई है, या हमारे रिटेलर्स को अगर मुनाफा हुआ, क्योंकि कॉल्स में उनको मुनाफा नहीं हो रहा। ऑल दो मार्केट जो है आज सेम लेवल पे थी क्लोजिंग में जिस लेवल पे ये कल थी, लेकिन कॉल्स के वो रेट नहीं थे जो कल थे। 50% से ज़्यादा कॉल्स डाउन थी और पुट्स की तो बुरी हालत हो गई थी। जो सुबह के रेट में जिसने पुट पकड़ी होगी उसको वो दिन के दौरान वो रेट देखने को भी नहीं मिला। तो ये बिग प्लेयर्स जो है ऐसे मार्केट को चलाते हैं। ग्यारह दो सौ से चार सौ, चार सौ पे रेजिस्टेंस है, 300 पे देखना पड़ेगा खुलते ही ओपन इंटरेस्ट कैसे बिल्डअप होता है। मुझे लग रहा है कि अगर गैप अप हुई तो 300 पे अगर पुट पे एडिशन स्टार्ट हो गई तो आगे की यात्रा मार्केट कर सकती है। और अगर कहीं मेजर गैप अप मिल गया 400 के ऊपर तो फिर जो है कल मार्केट में फायर वर्क्स भी होंगे। वहीं बैंक निफ्टी में देखेंगे कि बैंक निफ्टी में क्या है, 22,300 के लगभग मार्केट ने क्लोजिंग दी है। यहाँ भी सेम सिचुएशन है। 22,300 की पुट पे two lakh thirty nine thousand का ओपन इंटरेस्ट है, बाईस लाख दो सौ, एक सौ ये सब जो हैं, और बाईस हज़ार नौ लाख तिरपन हज़ार nine lakh fifty three thousand का ओपन इंटरेस्ट है। फिलहाल ना नौ बाईस हज़ार दो सौ एक सौ ये सब रेजिस्टेंस है यहाँ, लेकिन हल्की हल्की रेजिस्टेंस है। जो अच्छी रेजिस्टेंस है वो बाईस हज़ार के लेवल पे है, ट्वेंटी टू थाउजेंड के लेवल पे। वहीं अगर आप देखेंगे बाईस हज़ार तीन सौ, तीन लाख अठहत्तर हज़ार, बाईस हज़ार तीन सौ पे तीन लाख अठहत्तर हज़ार का ओपन इंटरेस्ट है। तीन सौ पे कांटे की टक्कर है, गैप अप होती है, यहाँ भी सेम सिचुएशन है। बाईस हज़ार पाँच सौ पे नौ लाख का ओपन इंटरेस्ट है। आज ही आज यहाँ फ्रेश एडिशन हुआ है सात लाख पचहत्तर हज़ार का, बाईस हज़ार चार सौ पे दो लाख छप्पन हज़ार का फ्रेश एडिशन आज ही आज हुआ है दो लाख छप्पन हज़ार का, two lakh sixty nine thousand six hundred fifty की यहाँ ओपन इंटरेस्ट है। अब कल यहाँ पे भी सेम गेम बन सकती है। बाईस हज़ार छह सौ के ऊपर अगर एक बार के लिए गैप अप होता है और सस्टेन होता है तो मार्केट आपको जो है बहुत अच्छी बाईस हज़ार आठ सौ नौ सौ की रेंज की तरफ भी बढ़ते हुए मिल सकती है। लेकिन अगर किसी वजह से गैप डाउन होता है तो हम बाईस हज़ार तक भी अप कर सकते हैं। जो ब्रॉडर रेंज है वो बाईस हज़ार से बाईस हज़ार पाँच सौ की है एज पर ऑप्शन चेन डाटा। तो इसी हिसाब से आप अपनी पोजीशन बनाइएगा गैप अप या गैप डाउन के केस में। तो उम्मीद है कि आपको जो है अगर इस व्यू पे पोजीशन बनाएंगे तो मुनाफा भी देखने को मिलेगा। लाइव मार्केट में मेरे साथ जुड़ने के लिए आप क्या है कि मेरे किसी भी सोशल मीडिया कंटैक्ट को ज्वाइन कर सकते हैं या टेलीग्राम पे मुझसे जुड़ सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों मैं एनालिसिस यहीं ख़त्म करता हूं। उम्मीद है कि कल आपको मार्केट में मुनाफा हो। नमस्कार, जय हिंद।